क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में इंटीग्रेट करना है जीरो से one two x plus three by five x square plus one d x. तो यहाँ पे देख रहे हैं कि एक्स का स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स आएगा, तो सिर्फ ए टर्म डिफ्रेंशिएशन है डिनोमिनेटर का और ए टर्म नहीं है, तो हम इसे सेपरेट कर लेंगे। Zero to one two x by five x square plus one d x और प्लस जीरो से one three by five x square plus one d x. तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को टी मान लेंगे, नहीं तो टोटल को हम टी मान सकते हैं। Five x square plus one को टी करेंगे तो ten x d x equal to d t हो गया, तो ये जीरो टू वन रहा, तो यहाँ पे टू एक्स डी एक्स के जगह पर d t by ten x लिखेंगे और इसे टी करते हैं तो ये फाइव टाइम्स कैंसिल हो गया, एक्स एक्स कैंसिल हो गया। अब ये इसका इंटीग्रेशन प्लस इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें फाइव से बाहर भी कर लेंगे, नहीं तो हम यहाँ पे फाइव को एक साथ कंसिडर कर भी सकते हैं। Three by root under of five x whole square plus one को वन का स्क्वायर डी एक्स। तो इसमें हमने सब्सटीट्यूट किया था, अब इसका इंटीग्रेशन लॉग टी आएगा, लॉग टी मॉडुलस ऑफ ये बाहर आ गया वन बाई फाइव। अब जो हमने यहाँ पे देखो टी की वैल्यू को इवेलुएट नहीं किया, यहाँ पे हमने ये जो जीरो और वन है वो एक्स की वैल्यू है, तो अभी टी के जगह पर जीरो और वन पुट नहीं करेंगे। अब इसका इंटीग्रेशन निकालते हैं, इसका इंटीग्रेशन निकालेंगे तो वन बाई ए, ए के जगह तो वन ही रहा, tan inverse of x, x की जगह पर root five into x by one और एक्स का कोफिशिएंट रूट फाइव है इसलिए रूट फाइव से डिवाइड कर लेंगे। अब इसमें भी upper limit lower limit put कर देंगे जीरो से वन, यहाँ पे एक्स की वैल्यू ही जीरो और वन दिया है, यहाँ पे टी की वैल्यू नहीं एक्स की वैल्यू जीरो वन दिया है, तो यहाँ पर फिर से रीसेट करेंगे one by five log t के जगह पर फिर से वैल्यू पुट कर लेते हैं five x square plus one, five x square plus one, upper limit और लोअर लिमिट, अब plus one by root five बाहर हो गया तो tan inverse of root five x के जगह पर वन पुट कर देंगे minus tan inverse of x के जगह पर जीरो पुट कर देंगे, तो ये आएगा one by five log x के जगह पर फाइव पुट कर दे तो five plus one six minus log x के जगह पर जीरो पुट कर देंगे लॉग वन, तो ये आ जाएगा one by root five tan inverse of root x root five और tan inverse of zero zero हो गया, तो लॉग वन का वैल्यू भी जीरो हो गया, तो one by five log six plus one by root five tan inverse of root five, ये आंसर। सॉरी सॉरी इसमें थ्री बाहर हो गया, थ्री इसमें बाहर किया नहीं था, थ्री बाहर हो गया, थ्री फिर मल्टीप्लाई हो गया यहाँ पर, तो थ्री मल्टीप्लाई होगा तो थ्री बाई रूट फाइव, तो ये आंसर आएगा।